आज हम बात करेंगे सेक्शुल रिप्रोड़क्शन की आप चाहें तो हमारी अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं और उस क्रैश कोर्स में अपने आपको जॉइन करवा सकते हैं जिसे की सौ जिनों में आप नीट के लिए एक दम प्रेपेरड हो जाएं और बहतर तरीके से आप एक गवर्मेंट मेडिकल सीट को टार्गेट कर पाएं कंसेट वहाँ पर एकदम बेसिक से एडवांस लेवल तक पढ़ाए जाएंगी मल्टिपल टीचर्स का आपको सपोर्ट मिलेगा तो प्लीज मेक शॉर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाकर आप लोग कनेक्ट हो जाएं और अगर आप लोग हमसे यूट्यूब पर पढ़ते हैं और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है बिना किसी डिस्टर्बेंस के तो आप सिर्फ टेस्ट सीरीज को भी आप्ट कर सकते हैं जिससे कि आपको एक एक एक्स्टर एडवांटेज मिले आप अपने परफॉमेंस को ट्रैक कर पाएं और अपनी गलतियों को भी टाइमली सुधार पाएं बात करते हैं यार टॉपिक की sexual reproduction आखिर होता क्या है कुछ basic चीजे हैं जो कि हमें पहले से पता हैं जो कि हमने last lecture में already tackle कर ली थी asexual reproduction में आपको पता है यार कि uniparental reproduction होता है यानि asexual reproduction की अगर मैं बात करूँ तो इसमें सिर्फ एक parent ही involved होता है और एक parent जब involved होगा तो 100% उसी का genetic material ट्रांसपर होगा to the progeny यानि जो बच्चे बनेंगे वो 100% similar होंगे to that one parent और उन्हें clone कहा जाता है कोई भी variation यहाँ पर नहीं आती है लेकिन when it comes to sexual reproduction तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि sexual reproduction में दो parents की ज़रुवत बढ़ दी है यानि it is by parental reproduction और by parental reproduction में क्या होता है एक parent को हम लोग कहते है male parent एक parent को हम लोग कहते है female parent यह अपना gamete बनाता है जिसको हम कहते है male gamete यह अपना gamete बनाती है जिसको हम कहते है female gamete दोनों की दोनों चीज़े जायर सी बात है haploid होती है gametes are always haploid in nature और ये gametes जब fuse करेंगे ये gametes जब साथ में आकर के fertilize करेंगे तब जाके ये बनाएंगे एक deployed zygote और पूरा का पूरा जो नया organism है वो इससे तयार होगा जैनि sexual reproduction में क्या होता है male और female के characters merge होते है male और female के characters mix होते है तो ये जो organism बना है ये zygote से आगे चलके जब organism बनेगा तो क्या हम कह सकते हैं कि इसमें कुछ unique properties and कुछ unique propositions भी आएंगी बिल्कुल कह सकते हैं ये जो organism है it's a unique blend of the characters of mother as well as father so it is more adaptive और ये ज़्यादा survival potential carry करता है as compared to a progeny that is formed from a sexual reproduction क्योंकिसमें ज़्यादा changes है तो ये ज़्यादा अपने आपको environment में होने वाले बगलाओं के अनुसार ढाल पाएगा और ultimately आपने आपको ज़्यादा perpetuate करा पाएगा किसी भी condition में अपने बच्चे पैदा कर लेगा harsh से harsh condition में भी तो in case survival की जो tendency है survival का जो potential है वो काफी ज़्यादा रहता है as compared to that of an organism formed from a sexual reproduction तो sexual reproduction में क्या हुआ male और female gametes बनें सीधी सी बात है ये gametes चाहे तो same individual भी बना सकता है या different individual भी बना सकते है जैसे कि in case of humans female सिर्फ female gamete बनाएगी male सिर्फ male gamete बनाएगा तो different individuals में ये काम हो रहा है जबकि अगर आप एक bisexual organism की बात करें तो वहाँ पर एक ही individual में male और female दोनों sex organs पाए जाते हैं तो male और female gamete same individual भी बना सकता है जैसे एक flower helix से वो bisexual है तो उसमें आपको center पर female sex organ यानी gynosium देखने को मिलेगा और उसके चारों और आपको male sex organ यानी androsium देखने को मिलेंगे ऐसे organisms को bisexual organisms कहा जाता है आज ये जो gamete बने हैं ये fuse होंगे तो क्या बनेगा एक deployed zygote बनेगा और ये zygote आगे चलके divide करकरके बहतर तरीके से cell division करकरके नया organism बना देगा तो जो sexual reproduction है इसमें काफी सारे event है अज sexual reproduction में क्या था एक organism में उससे bud निकला और वो नया organism बना बैठा एक organism में उसके fragments हुए हर fragment नए organism में तबदिल हो गया एक organism में उससे spores निकले एक spore ने जब germination चोकी तो वो एक नया organism बन गया लेकिन यहां पर क्या है elaborate process है timely ही सारी की सारी चीज़े होती है complex है इतना आसान नहीं है और time taking है slow है energy भी खूब लगती है इसमें as compared to that of a sexual reproduction a sexual reproduction rapid है fast है simple है यह आपका complex है बहुत slow है बहुत elaborative है और बहुत time और effort consuming है energy consuming है क्योंकि यहां पर fusion होता है male और female gamit का तो जो बच्चे पैदा होते हैं वो parent से identical नहीं होते और एक दूसरे से भी बिल्कुल identical नहीं होते यारी ना मैं एक दम अपने पापा जैसा दिखता हूँ ना मैं एक दम अपनी मम्मी जैसा दिखता हूँ तो parent से भी थोड़ा बहुत मैं लग हूँ ना मैं एक दम अपनी दीदी जैसा दिखता हूँ ना मैं एक दम अपने भईया जैसा दिखता हूँ उनसे भी मैं लग हूँ सब की अलग पहचान है क्योंकि सब में कुछ-कुछ नई variations आए exception यहां पर है monozygotic twins यह चिंकी मिंकी आती है ने वह आपने देखा होगा काफी सारी रील्स भी बनाते हैं कपिल शर्मा शोपर भी आते थे तो चिंकी मिंकी है बिलकुल एक जैसे दिखते है they are monozygotic twins वहाँ पर थोड़ा बहुत एक exceptional case है वह एकदम सेम दिखाई देते हैं otherwise in normal case in general scenario यहाँ पर क्या होता है दोस्ट अलग-अलग individual की पहचान होती है उनको आप उनकी शकल से पहचान सकते हो अगर आप अलग-अलग organisms की study करो diverse organisms की चाहे वो plant हो animals हो, fungus हो तो आपको पता लगेगा कि यह morphology में अनि दिखने में बहुत अलग होते हैं अब fungus क्या है? पफूंद है भाई आपने कोई खाने का समान निकाला जैसे bread निकाली उसको आपने दो दिन के लिए बहार रख दिया उसके उपर fungus जम जाएगी वो भी एक organism है एक बहुत-बड़ा tree है वो भी एक organism है और आप हो आप भी एक organism हो तो क्या आप पफूंद जैसे दिखाई देते हो? मतलब पहली बार बोल सकता है तुमारे मन में जवाब आए हाँ, बट ऐसा नहीं है लोग तुम में कहते हैं कि तुम पफूंद जैसे दिखाई दे सकते हो But it is not true हम बहुत अलग है तो fungus बहुत अलग दिखता है मैं बहुत अलग दिखता हो तुम बहुत अलग दिखते है लेकिन हमारी Morpology अलग अलग है Internal Structure अलग अलग है Complexity अलग अलग है काम करने का तरीका अलग अलग है लेकिन जब Sexual Reproduction की बात आती है सब के अंदर pattern एक दम सिमिलर है यानि क्या pattern है तीन तरीके के events होंगे एक fertilization से पहले का जिसे हम क्या बोलेंगे pre-fertilization event pre-fertilization event pre-fertilization मत्तब gametes के fusion से पहले के events gamete fuse नहीं किये हैं अभी तो क्या होगा दो processes होंगे पहला process भाई gamete बनेंगे भी तो इसे हम क्या कहते हैं gametogenesis या आप रिख सकते हो gamete formation second gamete transfer भाई gamete fusion से पहले एक दूसरे के पास भी तो आएंगे तब ही तुझा के fuse करेंगे न तो gamete transfer यह दो चीज़े होती है pre-fertilization event के अंदर second important event is fertilization itself यानि अब जो पास आ चुके हैं gametes यह आपके बहुत ही अच्छे तरीके से एक दूसरे के साथ fuse कर जाएंगे third important thing is post fertilization event post fertilization events क्या हुआ दोस्तिस के अंदर यहाँ पर fertilization हुई zygote बना अब वो zygote send division शो करेगा और embryo में तब्दील हो जाएगा यानि embryo genesis जो है वो यहाँ पर होती है embryo बनेगा और वो embryo जो है आगे further develop करके एक नया organism तयार करेगा embryo genesis is a part of post fertilization event अब चाहिए आप fungus देख लो अगर उसमें भी sexual reproduction हो रही है तो पहले gamete बनेगे फिर fuse होगे फिर embryo genesis होगी चाहिए प्लांट देख लो प्लांट भी पहले gamete बनेगे fusion होगी embryo genesis होगी चाहिए आप animal देख लो gamete बनेगे fusion होगी embryo genesis होगी यानि pattern सबका similar है और इनकी life patterns भी लगफग एक जैसे होते हैं जो भी organism sexually reproduce करता है यह पहले जवान होता है तो यह जो phase है stage of growth and maturity जहां पर वो reproductive stage पर पहुँचने वाला उससे पहले का जो time है इसे कहा जाता है juvenile phase और plant में इसे कहा जाता है vegetative phase vegetative phase मतलब इसमें सिर्फ और सिर्फ vegetative organs ग्रो करते है stem है leaf है root है यह सब organs ग्रो करेंगे vegetative phase में reproductive organs नहीं आते यानि इस time पर flowering नहीं हुई है क्योंकि flower is the site of sexual reproduction in plants तो vegetative अगर किसी plant को आप बोल रहे हो उसमें flower नहीं है तो vegetative phase में अभी flower नहीं है reproductive phase में flower आएगा similarly juvenile phase है इसका मतलब अभी organs तयार हो रहे है mature हो रहे है तो become sexually active अभी sexually active हुए नहीं है तो juvenile phase में तयार यहां चलती रहती है जैसे आप एक particular age पे आने के बाद ही reproduce कर सकते हो sexual intercourse को complete कर सकते हो उससे पहने का जो phase है that is called as juvenile phase plant में इने vegetative phase बोला क्योंकि अभी flower नहीं आया है और यह variable duration का होता है हर organism के अंदर समझो एक dog है तो जब पैदा होता है dog उसे 8-9 महीने के अंदर usually वो sexually reproduce करने लायक हो जाता है लेकिन हमें अच्छे खासे time क्यावशक्ता होती है 15,16,17,18 साल हमें लग जाते हैं और इसलिए जो legal marriage age है वो भी आपकी काभी अच्छी खासी अच्छी reproductively active होना पड़ेगा कोई biennial plant है जो दो सीजन में अपनी life cycle को complete करता है वो थोड़ा सा जाधा time ले सकता है जो perennial है वो थोड़ा और अच्छा खासा time ले सकता है जैसे juvenile phase खतम होगा तयारिया खतम हो जाएंगी vegetative phase खतम होगा तो क्यों आ जाएगा reproductive phase आ जाएगा अब यह sexually reproduce कर सकते हैं प्लांट में तो आप easily देखकर बता सकते हो कि reproductive phase चल रहा है या नहीं क्योंकि प्लांट में अगर flower है इसका मतलब vegetative phase खतम हो चुका है उसके बाद ही flower आता है तो आपको easily पता लग जाएगा कि flower आ चुका है यानि कि दोस्त यहाँ पर reproductive phase की शुबात ह हो चुकी है अगर आप देखें तो आपका juvenile phase या vegetative phase उस टाइम पर खतम हो चुका है यहाँ पर अगर आप देखें तो आप अगर plants को observe करते हैं तो कुछ ऐसे plant होंगे जो पूरे साल जो है आपको full प्रदान करते हैं कुछ और ऐसे होंगे जो सिर्फ एक particular season में ही आपको full प होते हैं जैसे समझ लीचे कोई जानवर है वो सिर्फ सर्दी में reproduction शो करता है तो गर्मी में active नहीं होगा similarly अगर कोई plant है जो सर्फ गर्मियों में active होता है flowering करने के लिए तो वो सर्दियों में flowering शो नहीं करेगा लेकिन अगर कोई continuous breeder है तो साल के किसी भी महिने में किसी भी दिन में sexually active हो सकता है जैसे कि human beings हर साल में आप देखोगे हर दिन किसी ना किसी का बर्द्य आता है अगर आप बड़िया स्कूल में पढ़े हो जहां पर अच्छे कासे बच्चे है तो एक जना जो है वो नई dress पैन के हमेशा stage पर टंगा रहता था यार मेरा birthday है मुझे डॉक्टर इंजिनियर बनना है मतला म मुझे पता नहीं कि तुम्हार स्कूल में क्या होता था हमारे में यह होता था जिसका बर्द्य है वो stage पर खड़ा होगा प्रिंसिपल साहब उसको pen pencil यह जो भी एक wrapped gift देंगे और बच्चा जो है वो आकर के बताएगा कि भाई मुझे डॉक्टर बनना है मुझे इंजिनिय तो continuous breeder है लेकिन कुछ ऐसे plants होते हैं या कुछ ऐसे animals होते हैं जिनके बच्चे specific time पर ही पैदा होते हैं जैसे plants तीन तरीके के होते है प्लांट जो है यह annual होते है annual मतलब होते है एक साल एक साल के अंदर यह अपनी life cycle को complete कर देंगे flowering कर लेंगे अच्छे तरीके से बाइनि तो नहीं लेकिन पत्ते जब उग रहे हैं दालिया जब उग रहे हैं तो आपको पता लगा भाई vegetative phase चल रहा है फिर full आए आपको पता लग गया reproductive phase आ चुका है फिर सब कुछ जड़ गया senescent phase आ गया आपको पता लग गया कि हाँ भाई senescent phase आ चुका है तो यहाँ पर annual औ प्लांट्स होते हैं सिंस इनकी life cycle काफी छोटी है तो इनमें आप clear-cut vegetative, clear-cut reproductive और clear-cut senescent phases को देख सकते हैं लेकिन कुछ ऐसे species हैं जो perennial है जो कई सालों में एक बार लेक्ट से आपका flowering करती हैं तो आप exactly नहीं बता पाओ के कि उसमें अभी कौन सा phase चल रहा है समझ लो एक plant है जिसने अभी तक flower नहीं किया है लेकिन वो 50 साल का हो गया plant अभी तक flower नहीं किया तो अब आपको कैसे पता लएगा कि यह flowering के बाद का plant है यह flowering से पहले का इसकी तो अच्छी खासी height है तो आप नहीं justify कर पाओ गया सिर्फ वही बंदा बता सकता है जिसने उस plant को starting से देखा हो and since इनकी life cycle बहुत बढ़ी होती है so that is not very possible for example जैसे कि bamboo की अगर आप बात करें तो bamboo का जो plant है 50 से 100 साल में सिर्फ एक बार large number of fruits and flowers produce करता है और उसके बाद उसकी death हो जाती है तो 50 से 100 साल तक कौन ही observe करेगा एक plant को इतनी तो हमारी life cycle नहीं है यार इतना तो हमारा life span नहीं है अर्थ के उपर around 70, 72, 75 इतना average मान सकते हो कि maximum यार कोई बंदा आज के दिन में जीता है अगर 100 साल में bamboo flower कर रहा है तो उसको तो observe हम करी नहीं पाएंगे तो इसमें आप clear cut नहीं बता सकते कि कौन सा phase चल रहा है यह flowering से पहले का plant है या flowering के बाद का plant है that you can't justify similarly एक और बहुत अच्छा plant है इस पर question भी आता है इसे नीला कुरंजी बोलते है क्योंकि यह नीले कलर के flowers produce करता है यहाँ पे blue stretches भी लिखा होगा यह रहा है तो blue का मतलब होता है नीला तो नीला कुरंजी जो plant है यह 12 साल में एक बार flower करता है आखरी बार यह September October 2018 में flower कर चुका है उसकी photos भी मैंने आपके साथ previous lectures में share की हुई है तो 12 साल में एक बार यह जो है flower करता है 2006 के बाद 2018 में किया है अब 2030 के आसपास यह flower करेगा यानि कि 8 साल बाद यह usually South India में देखने को मिलता है तो केरला, करनाटका और तमिल नाडू के जो पहाड़ी इलाके है उन पे बहुत बढ़िया यह फूलों की पट्टी तयार कर देता है नीले रंग की तो कापी सारे जो तूरिस्ट है उनको बहुत जादे एक्साइट करता है अनिमल्स की अगर आप बात करें तो फ्लावर्स की बात होगई या प्लांट्स की बात होगई कि अन्वल और बाइनियल में आप वेजिटेटिव, रिप्रोड़क्टिव, सेनेसेंट फेज इजीली बता पाऊगे लेकिन वेल इट कमस तो पेरिनियल प्लांट इट बिकमस यहां पर आप देखेंगे अनिमल्स में तो केस थोड़ा सा आलगी यहां पर जब आप जुवनाइल फेज में जाएंगे तो जुवनाइल फेज के एंड पे जब आप पहुंचेंगे ना सेक्शुली मैचॉर होने वाले होंगे तो काफी सारे मॉर्फोलोजिकल चेंजिस औ होने से पहले जैसे अभी मैं एकदम नॉर्मल हूं नॉर्मल इन सेंस यह कोई अबनॉर्मली नहीं है लेकिन जब मैं जुमिनारी फेज के एंड पे पहुंचूँगा उस ताइम पर आमपिट हेर साना स्टार्ट हो जाएंगे प्यूबिक रीजन में हेर साना स्टार्ट हो बोथ इन बॉइस और और लड़कों में जो डारी है वो उगनी स्टार्ट हो जाएगी मॉस्टेच उगनी स्टार्ट हो जाएगी आवाज जो है बारी हो जाएगी और लड़कों में भी कुछ ऐसे चेंजिस होते हैं विचार वेरी वेरी इप्रेंट फ्रॉम्पल development हो जाए, then it is a disease called gynecomesia, right, जो कि हम principles of inheritance and variation में पढ़ेंगे, थोड़े सा female characters induce होने start हो जाते हैं, male के अंदर, which is not correct, so females में breast development होती है, hip development start हो जाती है, hips become broad and ultimately all those changes are taking place at the end of juvenile phase, which marks that the female or the male are being reproductively active, now they can reproduce, now it is the time when they can show their active reproductive behavior, right, तो कापी सारे morphological changes जैसे डारी मुझ आ जाना और masculine हो जाओगे आप थोड़े, ये होते हैं, physiological changes भी होते हैं, जैसे female में यार menstrual cycle start हो जाएंगी, mensis आने start हो जाएंगे, periods जिनको हम बोलते हैं common language में वो आने start हो जाएंगे, so that is the thing that happens, in case of male sperm production gets started and ultimately ये सारे changes evident होते हैं, आपको automatically पता लग चाते हैं, so reproductive phase जो है, ये भी आपका variable duration का होता है, अलग अलग organism में, depending upon life cycle, जाएंगे बात है, अगर आप human में भी देखें, तो human में भी male और female में different है, variable है, एक आदमी जो है, एक male जो है, वो 70 साल तक भी sperm produce कर सकता है, 70-75 साल तक भी देखा गया है, लेकिन females में menopause आ जाता है, menopause मतल 40-45, चालिस नहीं, usually 45-50 की एज के असपास females में eggs बनना बंद हो जाते है, और वो release होना भी बंद हो जाते है, अनि menstrual cycle एक दम खतम हो जाती है, that is called as menopause, so females जहां सिर्फ 50 साल तक ही eggs produce कर पाती है, male 75 years तक भी sperm produce करता रहता है, तो reproductive phase भी देख रहे हो, same species के अंदर भी कितना ज gender, so this is the thing, जो कि यहां पर हमें बताते हैं कि reproductive phase की भी जो timing है, वो अलग-अलग हो सकती है, यहां पर अगर आप देखोगे, animals में भी, तो दो प्रकार के आपको तरीके देखने को मिलते हैं, बच्चे पैदा करने के, first is vb peri, vb peri मतलब बच्चों को गर्ब में रखना, जो क भी हम लोग करते हैं, right, females जो है, they have a bomb, उसी में बच्चे को 9 महीने तक पाला जाता है, जिसे parturation period कहते हैं, और उसके बाद बच्चे को deliver कर दिया जाता है, बाहर निकाल दिया जाता है, लेकिं, birds के case में अगर आप देखे हैं, काफि सारे और जानलों के case में आप देखें, तो यह ओ भी पैरस होते हैं, यह अंडे देते हैं, right, यह अंडे देते हैं, और अंडों के अंदर उनके बच्चे जो है present रहते हैं, जैसे ही वो अंडे को hatch करेंगे, अंडे को तोडेंगे, और बहार निकलेंगे, वो एक नई life start कर सकते हैं, बट, यहाँ पर आप देखोग दालते हैं, वहाँ वो जो मुर्गियां हैं, यह पूरे साल अंडे देती हैं, हर दिन अंडा दे रही हैं, तो क्या यह natural process है, the answer is no, यह exploitation है, जो मुर्गी पालक रहते हैं, वो अक्सर इन मुर्गियों का फायदा उठाते हैं, और इनके अंदर को changes induce कराते हैं, hormonal changes, जिसकी व मुनापा कमाते हैं, but this is not a natural process, it is called as commercial exploitation of birds for human welfare, हम लोग उनके अंदर की physiology को सोड़ा सा alter करते हैं, जिस्ते की हमें ज्यादा से ज्यादा मुनापा हो सके, which is totally totally wrong, और यहाँ पर जब reproductive phase आता है न, तो placental mammals जो होते हैं, जिनके अंदर placenta बनता है, जो बच्चे और मा के बीच में connection मनाता है, जब बच्चा मा के गर्ब में होता है, तो placental mammals जो हैं, इनके अंदर cyclical changes होने लगते हैं, in the ovaries and in the accessory duct, जैसे fallopian tube बगएरा, तो यहाँ पर जो hormones हैं, इनकी वज़े से ovaries की functionality में थोड़ा बहुत change आता है, और cycle start हो जाती हैं, यानि X release होना start हो जाते हैं, इसे आप क जैसे की गाय हो गई, बेड़ हो गई, rat है, deer है, dog है, tiger है, इन सब के अंदर आप इसे बोलते हो, oysters cycle, लेकिन when it comes to primate, हम लोग प्राइमेट है, बंदर एक प्राइमेट है, एप एक प्राइमेट है, हमसे मिलता जुनता, यह जो हैं दोस्त, इन में आप menstrual cycle term का इस्तमाल करते हो, menses, that menses word has been taken from the menstrual cycle, जबकि non-primates में उसे oyster cycle कहा जाता है, function एकदम सेम है, उसमें कोई भी गड़वर नहीं है, यानि हर माही ने, अगर मैं humans की बात करो, तो हर 28 दिन की cycle होती है, हर 14th डे पे, alter भी हो सकता है कई बार, just because of some reasons, जैसे की stress है, कोई proper exercise नहीं कर रहा है, या बह हो चुका है, तो लड़कियों में क्या होता है, usually ये cycle काफी बार disrupt हो जाती है, कि लेक्ट से आपका जो egg है, वो आना था 5 Feb को, there are a lot of applications that females must have installed, those application में बता देता है, अच्छा यार आपको इस दिन, अगर menses हुए है, तो next month, there is a probability that you will get menses on this particular day, so that they can become ready, क्योंकि उन्हें भी का assurance कि हायर इस time पे मुझे pad केरी करना start कर दे रहा है, तो वहाँ पर क्या रहता है, दोस्त, basically वो जो time है, वो application हमें beep sound के थुरू बताता रहता है, एक indication दे रहता है, that this is the right time for you to carry your pads always with you, तो वहाँ पर क्या होता है, काफी बार उस date में alteration हो जाती है, let's say 5th of Feb को egg आ रहा था, वो तो नहीं आया, वो 10th of Feb को shift हो गया, so there is a shift also, right, many mammals, especially those living in natural or wild condition, exhibit such cyclic changes only during favorable seasons, जिने seasonal breeder कहा जाता है, उन्हें पूरी साल साइकल नहीं चलती, जैसे human की जो female है, वो, let's say एक साल में, अगर एक महिने में एक egg release करती है, तो एक साल में 12 eggs release करेगी, that is for sure, लेकिं, यहाँ पर क eggs नहीं release करते हैं, सिर्फ एक season में ही egg release करते हैं, इन्हे seasonal breeder कहा जाता है, since इन्हें पूरी साल reproduce करना ही नहीं है, तो एक specific time पर ही इन cycles को induce करते हैं, लेकिन, काफी ऐसे animals रहते हैं, जो पूरी के पूरी साल ही eggs release करते रहते हैं, इन्हें continuous breeder कहा जाता है, जैसे कि human beings, right, तो पहले हम जवान हुए, juvenile phase को complete किया हमने, then reproductive phase जब हम reproductively active है, एक time के बाद senescent यानी बूडे होना हम लोग start हो जाते हैं, तो हम सब लोग बूडे हो जाते हैं, जब reproductive phase खतम हो चुका होगा, तो आप क्या बहुते हैं, कि reproductive phase खतम हो चुका है, तो क्या हुआ है उस time पर actually, हमारी body में जो है, metabolism की जो feed थी, वो कम हो चुकी है, and ultimately हम लोगों की death हो जाएगी बार में, senescent phase के बार, यानि सबसे पहरे juvenile phase आया, पचपन से लेके, जवानी तक जो हमें छोड़ेगा, that is juvenile phase, फिर जवानी का phase आया, that is reproductive phase, फिर हम deteriorate करने लगे, senescent phase आया, हम कमजोर होते चले चाहे वो plant हो, चाहे वो animal हो, ये जो तीनो phase है न, इन तीनो phase हो में transitions के लिए hormones are responsible, जैसे बचपन में हमारे अंदर sexual hormones उतने नहीं बन रहे हैं, लगिन जब हम reproductively active हो जाएगे, तो male के अंदर testosterone, androgens बनना स्टार्ट हो जाएगे, female के अंदर estrogen, progestrogen बनना स्टार्ट हो जाएग and बुडापे में फिर वो कम होना स्टार्ट हो जाएगे, तो ये जो तीनो phases है, इन तीनो के बीच में hormones तो interaction करवाते हैं, इसके साथ-साथ environmental factors भी हैं, जो regulate कराते हैं, जैसे कोई seasonal breeder है, तो हाँ पर environment भी एक अच्छा role play करता है, कि this is the right time for you to breed, या फिर this is not the right time for you to breed, that is being regulated by the environmental factors, और इसी से हमारे behavioral expression भी control होते हैं, यानि जब हम जवान होते हैं, we become more aggressive, we become more robust in work, we have a lot of energy, since we are active, बट उसके बाद बुडापे में या उससे पहले हम लोग उतने active नहीं रहते, उतने ताकतवार नहीं रहते, अब देखो यार, तीन चीज़े मैंने आपको बताई थी, is fertilization and third one is post-fertilization, now it's time to understand that, यह sexual reproduction में क्या-क्या चीज़े होते हैं, तो अगर आप देखोगे तो इन्हें तीन zones में आप divide कर सकते हो, pre-fertilization यानि fertilization से पहले, जिसमें आते हैं gametogenesis यानि gamete का बनना और gamete का transfer होना, second is fertilization यानि gametes का fuse होना, third one is post-fertilization यानि gametes के fusion के बाद, embryogenesis ह होना, after attainment of maturity, यानि एक बार sexually mature हो जाने के बाद, all sexually reproducing organisms exhibit events and processes that have a remarkable fundamental similarity, यानि एक बार कोई भी organism sexually mature हो गया, तो वो similar pattern show करेगा, gamete बनाना start करेगा, right, तो sexual reproduction since काफी elaborate और काफी complex process है, लेकिन चीज़े जो है, वो regular sequence में ही होती है, जैसे सबसे पहले, gamete बनेंगे, फिर उसके बाद fuse होंगे, फिर उसके बाद zygote बनेगा fusion के बाद and embryogenesis होगा, embryonic development start होगी, एक complex आपको organism बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा, अब इन तीनों processes को बारी बारी हमें पढ़ना है, the very first process is pre-fertilization process, यहां पर दो चीज़े आएंगी मैंने आपको बत बनेंगे, fertilization में, which is the second part, तो pre-fertilization में gamete बने और पास पास है, तो gamete बनते कैसे है, gamete के बनने के process को gametogenesis बोला, male में बनेगा male gamete, female में बनेगा female gamete, और कोई organism अगर bisexual है, उसमें male पार्ट भी है, female पार्ट भी है, तो दोनों gamete खुद बखुद बना सकता है, gamete कैसे होते ह haploid होते हैं, क्यों, जोकिने fuse करके एक diploid zygote बनाना होता है, यहाँ पर देखो, type of gamete क्या है, अगर दोनों gamete एकदम एक जैसे दिखते हैं, male और female में कोई परकी नहीं कर पा रहा है, तो नहीं क्या बोलोगे, एक जैसे हैं, तो iso gamete बोलोगे, जो की cladophora में पाए जाते ह female जो है काफी बड़ी है, male काफी छोटा है, and heterogamates हैं आपका, humans के अंदर भी, जहाँ female काफी बड़ी है और static है, move नहीं कर सकती, spawns आपके छोटे-छोटे हैं, लेकिन motile है, तो यहाँ पर आपको यह देखने को मिला, यहाँ पर this one is female, this one is male तो आप बता सकते हो, this one is female, this one is male आप बता सकते हो, लेकिन यहाँ पर नहीं बता सकते हो, अगर मैं यहाँ भी female लिख दूँ, यहाँ male लिख दूँ, तो आप नहीं बता पाओगे कि मैं correct हूँ या गलत हूँ, क्योंकि दोनों के दोनों ही same दिखाई दे रहे हैं, right, कुछ algae के अंदर, जैसा कि अभी हमने द में majority में, जो आपके gametes हैं, वो अलग-अलग दिखते हैं, तो इन्हें heterogametes या anisogametes कहा जाता है, जो male gametes है, इसमें एक word आता है, enter, तो इसे anthrozoid कहा जाता है, या sperm कहा जाता है, which is a common term, और जो female gametes है, इसे egg या ovum कहा जाता है, दोनों के दोनों ही humans में इस्तमाल की जाने वाली terms है, तो gametes चातो सेम हो सकते हैं, इन्हें बोला isogametes, या different हो सकते हैं, इन्हें बोला anisogametes, male gametes को बोला जाता है, enterzoid या sperm, female gametes को बोला जाता है, एग या ovum, अब ये किन organisms में बनेंगे, क्या दोनों अलग-अलग में बनेंगे, जैसे male हूम है, तो मैं सिर्फ sperm बना सकती है, sperm नहीं बना सकती है, लेकिन कुछ ऐसे organisms होते हैं, जैसे earthworm है, उसमें दोनों ही काम सेम earthworm कर सकता है, उसमें दोनों organs है, male sex organ भी, female sex organ भी, right, so it is very very evident कि वो दोनों चीज़ें खुद बना लेगा, तो sexuality in organisms, जो है, इसको समझना बहुत important है, यहां कुछ terms आएंगी, जै dioecious किसे कहते हैं, dioecious किसे कहते हैं, homothalic किसे कहते हैं, heteroothalic किसे कहते हैं, यह terms आपको समझ में आनी चाहिए, अब यहां पर हम बात करते हैं, कि दो जो आपके gametes हैं, यह क्या हमेशा different individual से बनेंगे, no, it is not always true, क्यों, क्योंकि कुछ और organism, bisexual भी होते हैं, वो तो दोनों के दोनों gamete खुद बना सकते हैं, so, plants may have both male and female reproductive structure in the same plant, जिसे bisexual बोला, तो bisexual के क्या क्या नाम है, वो यहां पर हम लोग लिखते रहेंगे, कापी सारे नाम है, इसे bisexual बोला, bisexual मतलब दोनों की दोनों चीज़ें, same organism में present है, अगर same organism में present है, तो इसे आप क्या बोलोगे, right, इसे ब मिल रही हो, तो bisexual को आपने क्या बोला, monoecious बोला, अब mono में क्या आ रहा है, second और fourth position पर ओ आ रहा है, homo में भी second और fourth position पर ओ आता है, तो monoecious को homothelic भी बोलते हो, homothelic भी बोलते हो, इसमें भी second और fourth position पर ओ आता है, तो bisexual जो है, इसे monoecious भी बोला, homothelic भी बोला, और इसे harma prodite भी बोला, animals के case में, कि यहाँ पर दोनों की दोनों sex आपके same organisms के अंदर present है, right, वहीं पर अगर आप देखोगे, तो इसका just opposite कर दो, by bisexual की जगा, unisexual आप यहाँ पर लिख सकते हो, unisexual है, यानि male अलग है, female अलग, तो दो organisms की ज़रुद पड़ी, दोनों sex को represent करने के लिए, दो organism मतलब, die, तो die, oecious, die, oecious, homothelic की जगा क्या हो जाएगा, यहाँ पर, उल्टा कर दो, heterothelic, heterothelic हो जाएगा, तो यहाँ पर जो monotious है, इसे homothelic भी बोल सकते हैं, और यहाँ पर जो, यह दोनों bisexual condition represent करते हैं, heterothelic और diocious term आप यूज़ कर सकते हो, unisexual के लिए, right, unisexual में आप heterothelic या diocious term का इस्तिमाल कर सकते हो, अब unisexual मतलब, एक जना सिर्फ male है, एक जना सिर्फ female है, तो मेरे case में, मैं human male कहला हूँगा, और अगर सामने कोई female है, तो वो human female कहलाएगी, plants के case में, जिसमें, आपका stamen है, stamen is the male sex organ, उसे हम बोलेंगे, staminate, और pistil या carpal, is the female sex organ, तो इसे क्या बोलेंगे, pistillate, तो stamen is the male sex organ, और pistil is the female sex organ, तो जो male flower है, उसे stamen बोला, या staminate बोला, और जो female flower है, pistillate बोला, जिसमें दोनों हैं, उसे bisexual flower बोला, right, तो कुछ ऐसे flowering plants होते हैं, जिनमें दोनों ही पाए जाएएंगे, तो इसे monoecious बोल दिया, और कुछ ऐसे होंगे, जो male और female होंगे, staminate और pistilate होंगे, उन्हें diocious बोला, जैसे monoecious plant है, आपके cucurbit और coconut, तो यहाँ पे आप bisexual का example अगर ले लो, monoecious का, तो क्या हो गया, cucurbit, और coconut, जबकि यहाँ पर diocious के अगर आप बात करें, तो papaya और date farm, दोनों में papa आ रहा है, पा, पा, तो papa कैसे है, male है न, unisexual है, तो क्या हो या, papaya और date farm, दोनों के दोनों unisexual है, अब कुछ animals के example ले ले लेते हैं, जैसे यहाँ पर देखो यार, मैं आपको पहले डाग्राम दिखा जता हूँ, अब यह अर्थवर्म है, अर्थवर्म में देखो आपको testis भी दिखाई दे रहा है, यानि male sex organ भी है, ovary भी दिखाई दे रहा है, यानि female sex organ भी है, तो क्या आप इसे bisexual animal बोल सकते हो, बिल्कुल बोल सकते हो, एक में testis present है, यह male cockroach है, एक में सिर्फ ovaries present है, female cockroach है, तो इसे आपने क्या बोल दिया, इसे आपने बोल दिया, unisexual, तो इसमें आपने क्या बोल दिया, cockroach को unisexual बोल दिया, और भी example है, लेट्स टेक अलूक एड़ दाइं, यह जो आपका plant है, इसे बोला कारा, यह जो C दिखाई दे रहा है, अब कारा में उपर जो है, female sex organ present होता है, नीचे की साइड यह जो गोल गोल है, यह male sex organ है, female थोड़ी उपर है, male थोड़ा नीचे है, यह हमेशा याद रखना, पूछ दिया जाता है, काभी बार label करने के लिए, कि उपर वाला female है, part या नीचे वाला, उपर वाला female है, नीचे वाला male है, all right, this is कारा, तो कारा क्या हुआ, bisexual हुआ, बहुँ दोनों part है नहीं यहापे, कारा क्या हुआ, bisexual हुआ, कारा bisexual हुआ, जबकि अगर आप अगला example देखेंगे, तो आपको markensia दिखाई दे रहा है, जो आपने plant kingdom में भी देखा था, यह archigonio 4 है, या यह female plant है, और यह enthridio 4 है, या आपका male plant है, तो male और female अलग-अलग plants में मौझूद है, यानि कि यह क्या है, unisexual आपका plant होगा, तो unisexual यहाँ पे क्या होगा, markensia, markensia आपका unisexual होगा, और यह आपका एक और example है, एंड यह आपका bisexual flower है, that is sweet potato, sweet potato जो है, इसमें stemmen भी है, यानि male part भी है, carpel या pistil भी है, जानि कि female part भी है, तो इसको आप bisexual में mark कर सकते हो, तो कारा के बाद आप क्या लिख सकते हो, sweet potato लिख सकते हो, यह आपके complete सारे example होगा, जो theory में given है, या फिर जो आपके diagram में given है, bisexual के और unisexual के, इससे बाहर NCRT के अंदर example नहीं है, इस चीज़ता, simple सी बात, आप थोड़ा आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं कि उस तक में क्या लिखा हुआ है, art warm जो है, या sponge जो है, tape warm जो है, और leech जो है, यह bisexual है, बाइसेक्शल में और end करना चाहो, art warm के लावा, तो sponge tape warm leech भी कर सकते हो, animals के sponge, यानि आपका पॉरी फेरा, tape warm, और leech, और इसके बाद आगया जस्ट स्वीट पटेटो, तो एकनब करेक्ट ओर्येंटेशन यहाँ पर मिल गई है, इन्हें हर्मा प्रोडाइट भी कहते हैं, animals के केस में, जबकि cockroach आपका जो है, जैसे कि अगर आप देखो, तो जादातर और्गैमिसम में, male और female गैमिट आपके अलग-अलग individual बनाते हैं, same भी बना सकते हैं, गैमिट हैप्लॉइड है, लेकिन जो plant body है, वो हैप्लॉइड भी हो सकती है, और diploide भी हो सकती है, तो समझ लो मेरा diploide plant है, और मुझे इससे haploid gamit बनाना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं meiosis नाम का एक process करूँगा, और अगर मेरा haploid plant है, और मुझे haploid ही gamit बनाना है, तो मैं mitosis नाम का एक particular process यहाँ पर करूँगा, meiosis और mitosis, depending upon what are the conditions, diploide से haploid बना रहा हूँ, reductional division होनी चाहिए, meiosis होनी चाहिए, haploid से haploid बना रहा है, equational division होनी चाहिए, mitosis होनी चाहिए, जैसे कि monora है, bacteria बगेरा, fungus है, algae है, bryophyte है, तो usually क्या होता है, gamitophytic होते हैं, इनकी body usually haploid होती है, तो यह क्या करेंगे, haploid से haploid बनाएंगे, mitosis से gamitogenesis होगी, लेकिन teridophyte जो है, gymnosperm जो है, angiosperm जो है, यह आपके diploide होते हैं, तो यह diploide से haploid बनाएंगे, gamit तो meiosis के थूरू, सारी की सारी processes होंगी, यह हम अच्छे तरीके से जानते हैं, यह तीनों स्लाइड हम लोग देखी चुके हैं, बकायदा इसे हम लोग supplement भी कर चुके हैं, now it's time for taking some challenge, यहाँ पर कुछ deployed chromosome का नंबर दे रखा है, आपको बताना है कि haploid chromosome का नंबर कितना होगा, या वाई से वर्सा, अगर human being में deployed है 46, तो haploid है 23, जायर से बात है, आधा कर देना है, यहाँ पर house fly में deployed है 12, तो haploid कितना होगा आधा कर दो 6, यहाँ पर 21 है, rat में तो इसका double कर दो 42, 78 है तो इसका आधा कर दो यहाँ पर क्या हो जाएगा 39, 19 है तो इसका double कर दो क्या हो जाएगा 38, 8 है तो इसका आदा कर दो क्या हो जाएगा 4 630 है इसका डबल कर दो कितना हो जाएगा 1260 34 है इसका डबल कर दो अच्छा है पलॉइड है तो आदा कर दो 34 है तो क्या हो जाएगा 17 हो जाएगा 12 है इसका डबल कर दो क्या हो जाएगा 24 20 है इसका आदा कर दो क्या हो जाएगा 10 24 का डबल कर दो 48 380 है इसका आदा कर दो 190 8 है इसका डबल कर दो कितना हो जाएगा 16 अब इसमें से याद क्या क्या रखना है याद रखना है दोस्त हमें सिरु फ्यूमन बींग का 46 is the deployed number of chromosomes and 23 is the pair अल्रेट housefly का याद ना रखना रखना चलेगा dog का याद ना रखना रखना चलेगा of your glosum 1260 one of the highest that is given in NCRT onion का आपका cell cycle cell division chapter में भी given है तो यह important है plus यहां से आपको यह पता लगता है कि animal अगर छोटा भी हो तो उसमें chromosome का number जादा हो सकता है जैसे humans काफी बढ़े है as compared to that of butterfly लेकिन human में 46 chromosome है जबकि butterfly में 380 chromosome है तो size का कोई में लेना देना यहाँ पर नहीं है यह conclusion भी हम लोग derive कर सकते हैं अब देखो दोस्ते in deployed organism कुछ cells है जिने meocyte कहा जाता है meocyte को mother cell भी बोलते है meocyte मतलब ऐसा cell जो meocyte शो कर सकता है अगर वो meocyte शो कर रहा है इसका मतलब वो deployed है यानि वो mother cell है ठीक है तो deployed organism में हर cell meocyte शो नहीं करेगा कुछ special cell है जो meocyte शो करेंगे जो gamete बनाएगे तो जब meocyte खतम होगी तो आपका gamete बन जाएगा जिसमें since haploid है वो तो one set of chromosome होगा सिर्फ एक set आपका mother के female gamete में आजाएगा और one set आपका father के male gamete में आजाएगा दोनों fuse होगे तो एक set of chromosome आपको pair of chromosome आपको देखने को दिल जाएगा यह है gametogenesis यानि gamete कैसे बने अब gamete transfer की gamete एक दूसरे के पास पहुँचे कैसे आप male और female gamete जो है physically एक दूसरे के पास पास आने चाहिए जिससे fertilization हो पाए तो जाएगा तर और गैनिजम्स में male जो है gamete यह आपका छोटा होता है और पुर्तीला होता है motile होता है जबकि female gamete आपका क्या होता है जैसे कि कुछ fungus में, कुछ algae में जैसे cladophora में आपने देखा तो दोनों तरीके के जो gamete है मोटा है उसमें दोनों ही पास पास आ सकते है otherwise सिर्फ male भाग के आएगा female के पास लेकिन यह भाग कर आ रहे है since या swim कर कर आ रहे है जिसके तुरू male gamete female तक पहुंचेंगे लेकिन पानी में लहर की दिशा समझो यह है gamete को जाना उस साइड है तो काफी gamete based हो जाते है काफी gamete पहुंच ही नहीं पाएंगे female तक pale हो जाएंगे तो reach the female gamete इसलिए 1000 गुना male gamete produce होते है as compared to that of female अगर female gamete एक है तो male gamete कम सकम 2500 होंगे उसके comparison में क्योंकि इतने सारे male gamete होंगे तब जाके एक आदा कोई सही जगा जाके fuse करेगा अगर आप बात करते हैं seed plants की जिन में seed होते हैं जैसे की gymnosperm और angiosperm तो pollen grain बनते हैं महाँ पे pollen grain जो है इसके अंदर दो male gamete होते हैं अगर आप angiosperm की बात करें तो दो male gamete होंगे जो की double fertilization कराएने और female जो है जो अपनी जगा पर बैटी हुई है उसके ovule में egg होगा तो यहाँ पर क्या होगा pollen grains जो है यह आपके पहुचा दिये जाएंगे to the stigma और यहाँ पर क्या होगा उसे accept कर लिया जाएगा देखो यार यह male का sex organ है it is anther it is filament इन दोरों का मिला करके क्या बोला जाता है stem है और यह female का sex organ है this is stigma which is the landing platform this is type and नीचे है आपकी ovary यहाँ पर आपका क्या है egg module है यहाँ पर आपका egg module है यहाँ पर जब यह enter पटा तो pollen grains release हो गए enter पटा तो pollen grains release हो गए यह pollen grains जब stigma पर जाकर land हुए मेरे दोस्त तो यहाँ पर क्या हुआ pollen tube बनी यह pollen tube लेकर के जाती है इसे नीचे की side यानि इस egg तक और pollen grain यहाँ पर जाकर male gamut को discharge कर देगा और egg के साथ उसका fusion हो जाएगा तो यह जो medium है इसके थुरू pollen grains को पहुँचाया जाता है which can be air, which can be water, anything राइट? तो जो bisexual flowers होते हैं जिनमें दोनों organs अपने ही पास है तो इन्हें self-fertilizing plants का जाता है जैसे कि आपका मटर है that is pea तो इसमें क्या रहता है? pollen grains भी same plant पे है, stigma भी same plant पे है तो बहुत पास-पास है तो एक दूसरे को easily approach कर सकते है लेकिन अगर cross-pollinating plant है जिसमें stigma यानि female plant जो है वो अलग है और pollen कहीं और से आ रहा है तो इसमें क्या होता है? pollination नाम का एक event हमें रखना पड़ता है यानि pollen जो है आपका transfer होगा to the female plant part इसे कहा जाता है pollination तो इस process is called as pollination तो यह pollination हमें करवानी होती है right? pollen grains जो है जैसा मैंने आपको बताया था stigma पे germinate करेंगे और pollen tube बना लेंगे pollen tube male gametes को ले करके जाएगी और यू तक और male gametes को discharge करतेगी right? जिसके बाद male और female का future हो जाएगा in case of dioces animals that is in case of unisexual animals male और female gametes जो है अलग-अलग individuals बनाएगे तो यहाँ पर भी gamete transfer के अलग-अलग mechanisms होते हैं जैसे कि human male और female का जब intercourse होता है तो human male penis से sponge निकल करके female के genital tract में insert हो जाते हैं and ultimately they can reach to the place, they can swim as well as they can go to the site of fertilization जहाँ पर और एक के साथ fuse करके zygote बना सकते हैं तो fertilization इनकी हो जाते हैं जब यह पास-पास sponge है right? जैसे कि यह देखें दो gamete आपके सेम थे तो इन्हें homo gamete या iso gamete बोला गया तो यह साथ-साथ जब आए तो इनके बीच में fusion हुई and इन्होंने क्या बना लिया? नया zygote बना लिया जो कि नया individual बना लेगा यह देखें यहाँ पर pollen grain है जो कि stigma के उपर attach हो गई है और इन्होंने pollen tube grow कर दी यहाँ पर pollen grain का germination दिखाया गया है stigma के उपर pollen tubes जो है यहाँ पर बन रही है pollen tubes यहाँ पर बन रही है now the second important process is fertilization gamete बने और पास-पास आए अब वो fuse कैसे करेंगे? this is the most vital event in sexual reproduction जहाँ दोनों gamete साथ-साथ fuse करेंगे इस process को syngammy कहा जाता है यह fertilization कहा जाता है अब दो haploid gamete अगर fuse कर रहे है तो एक deployed zygote बनेगा एक से haploid content आया एक से haploid content आया तो deployed zygote आपका तयार हुआ लेकिन कुछ ऐसे organism हैं जैसे कि rotifors, honeybees and even some lizards and birds जैसे कि turkey जहाँ पर female gamete जो है बहुत अच्छे से याद रखना है कि female gamete जो है वो आपका खुदी-खुद development show कर देती है और एक organism बना लेती है without fertilization इसे हम कहते हैं parthenogenesis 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 का मतलब होता है without fertilization और genesis का मतलब generation नए organism का एक और word आपने सुना होगा parthenocarpy कारफी का मतलब होता है fruit तो वहाँ parthenogenesis without fertilization कारफी मतलब fruit का बना वहाँ fruit बन रहा है without fertilization यहाँ पर पुरा organism बन रहा है without fertilization तो rotifer है honey bee है कुछ lizard की varieties है as well as turkey नाम का bird है जिसमे female gamete खुदी mature हो जाता है और नया organism बना लेता है तो इसे fertilization की जरूरत नहीं परती वह खुदी-खुद division शो करता है और काफी सारे cells तयार कर लेता है जिससे organism की पूरी body तयार हो जाते है right अब next question आता है कि sincami huti का है यानि जो male और female gamete fuse कर रहे है कहा fuse कर रहे है जैसे अगर आप humans की बात करें तो इनका fusion female की body में होता है male ने sporms discharge किये वो female की body में चलेगा और female की body के अंदर fusion हो गया और वहीं पर बच्चे की development भी start हो गया तो इस internal fertilization लेकिन काफी जानवर क्या करते है अपने eggs को पानी में छोड़ देते और वहीं पर काफी सारे sporms भी आ रहते है और उनका fusion पानी में ही होता है यानि दोनों की body में नहीं हो रहा बाहर हो रहा है पानी के अंदर it is called external fertilization वहीं पर उनकी development होती so they are very prone to predators कोई भी शिकारी आकर के उनको खा सकता है तो उनके survival की chance काफी कम होते है इसलिए वह बहुत जादा बच्चे पैदा करते है उनके eggs जो है उनकी संख्या हजारों में हो सकती है क्योंकि उनमें से कुछ चुनिंदा ही end में बचेंगे लेकि humans जो है या mammals जो है कम बच्चे पैदा करते है जैसे human usually एक बच्चा पैदा करते है कभी occasional cases में twins या triplets हो जाते हैं लेकिन occasionally एक ही बच्चा पैदा होता है मालब generally एक ही बच्चा पैदा होता है क्यों क्योंकि उसके survival chances बहुत साथ है एक भी होगा तो जिन्दा बच्च जाएगा तो सिंगैमी होती कहां पर है अगर कोई पानी में रह रहा है और्गैनिजम जादा तर aquatic organism में जैसे कि algae है या कई fishes है या फिर amphibians है तो ये external medium में यानि water में ही अपने gamits को छोड़ देगे और वहीं पर egg के साथ sperm fuse हो जाएगा और external fertilization आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर synchrony बहुत जादा होनी चाहिए यानि synchronous events होने चाहिए यानि अगर female egg release कर दिये है तो male को भी sperm release करने पड़ेगी समलो female egg release कर दिये और उनकी viability है दो दिन की और sperm आ रहे है एक हफते बाद तब तक तो egg खतम हो गए चाहिए छोड़ दिये जाते हैं जिससे सिंगैमी के chances बढ़ जाए जैसे की bonny fishes और frog जहाँ पर काफी जादा number of offsprings produce होती है क्यों क्योंकि ये excessively vulnerable होते है कि इनको कोई ना कोई शिकारिया करके मार देगा तो इनके survival chances कम है इसलिए इनका number काफी जादा होता है जिसमें release के जाते हैं water में कि अगर 1000 बच्चे भी है यार 800 भी मर गए तो भी 200 बचेंगे लेकिन हमारे case में एक बच्चा है तो वो भी बच जाएगा इसलिए हम कम बच्चे पैदा करते हैं अगर आप बात करें ऐसे organisms जो की जमीन पर रहते हैं terrestrial है जैसे की आपके fungus, higher animals जैसे reptile है तो वो पानी से बाहर आ जाते हैं and they are basically living on land birds है, mammals है, जाधा तर ये land पे रहते हैं majority of plants जैसे की ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिप्रोस पर्ब, एंग्योस पर्ब ये भी पानी में पाए जा सकते हैं लेकिन इसके कुछ जो है parts आपको land पर भी मिलते हैं सिंगैमी जो है inside the body of organism होती है यानि एक individual की body के अंदर सिंगैमी आपकी होगी, इसे internal fertilization कहा जाता है so egg आपका female की body के अंदर बन रहा है, male भी आपका female की body के अंदर आ जाएगा and क्या होगा, internal fertilization हो जाएगा, जो male gamete है since वो motile है, तो अगर समझो किसी male ने sperm insert कर दिया है, female की vaginal tract के अंदर, तो automatically वो swim करके at the site of fertilization पहुँच जाएगे, egg के पास पहुँच जाएगे और उनका fusion हो जाएगा यहाँ पर भी sperm का नंबर काफी जादा large होता है, और egg का नंबर कम होता है, अब आप बोलोगे यार सर यहाँ पर तो fusion की possibility अच्छी कासी है तो नंबर इतना जादा क्यो है, by default उनका size काफी चोटा है, तो उनका number काफी जादा रखना पड़ता है, जैसे एक बार में male जब ejaculation करता है, तो ultimately 300 से 400 million sperm यहाँ पर female के track में चले जाता है at one time, उनका size इतना चोटा है कि उनकी मात्रा को थोड़ा सा treat करने के लिए, there should be a large number of gametes, and उनमें से जो fittest वाला है, वो अच्छे तरीके फिल्म की स्टार्टिंग में देखा होगा ना, काफे सारे sperm's race लगा रहे होते हैं, फिर उनमें से जो सबसे बढ़िया वाला रहता है, जो सबसे पहले पहुचता है, फिटे sperm, वो जाकर के ovum को fertilize करता है, same case यहाँ है तो इसलिए इनका भी number पहुचा दिया जाता है, क्योंकि वो motile नहीं है तो उनके भी अलग-अलग जुगार है, pollination नाम का process वहाँ पर होता है अब fusion हो गई, अब post-fertilization which is the third part, कि अब क्या हो गया zygote तो बन चुका था, अब post-fertilization events होगे, fertilization के बाद zygote बना, अब इसका क्या होगा अब इसको पूरा organism भी तो तयार करना है तो सबसे पहले क्या बनेगा fertilization के बाद zygote, एक deployed zygote बना और ये universally हर sexually reproducing organism में बनता है यानि sexual reproduction होता fusion of gamut अगर fusion of gamut हो रही है तो fertilization के बाद zygote बनेगा ठीक है इन organisms with external fertilization, zygote जो है पानी के अंदर ही बनता है, वहीं पर fusion होई है तो वहीं पर zygote बनेगा जबकि internal fertilization में जैसे कि humans के अंदर female की body के अंदर fertilization हो रही थी तो वहाँ पर female की body के अंदर ही आपका zygote बनेगा, ये बहुत जनल सी बात है जहाँ fertilization होगी, वहीं zygote बनेगा further development कहाँ होगी ये depend करता है एक organism की life cycle पे और उसके environment पे let's say, काफे सारे पंगस है काफे सारे algae है, जहाँ पे एक thick wall आ जाती है इनके चारोर, zygote के चारोर जो कि उसे desication और damage से बचाती है तो कि वह अचानक से divide करना स्टार्ट नहीं करता जो zygote है, उसके उपने cover आ गया, fungus और algae के अंदर कि भाई, जब मुझे लगेगा कि condition proper है, favorable है मैं तभी organism बनाना स्टार्ट करूँगा अभी अगर मुझे लगता है condition थोड़ी बहुत unfavorable है, तो मैं आपने आपको haploid organism बनाना है, तो क्या होगा deployed zygote meiosis करेगा और haploid cell बना लेगा, वो haploid cell divide करके, divide करके, पूरा haploid organism बना लेगा, and let's say अगर कोई organism diplontic life cycle show करता है, तो zygote सीधा division start कर देगा, और काफी सारे diploid cells बना लेगा, so depends upon कि कैसा organism है, कैसे उसकी life cycle है, उसी हिसाब से zygote divide करेगा, तो zygote वो link है, जो दो generations को जोडता है, और यही ensure करता है, continuity of species on earth, यानि father mother की generation को, बच्चे की generation से कौन link कर रहा है, zygote क्योंकि father mother की damage मेरे तो zygote बना और वो zygote divide करके, नया individual बना रहा है, that's why it is a connecting link between two generations, अब आता है, embryo genesis की, embryo genesis, embryo zygote की development के बाद बनता है, genesis मतलब generation embryo की generation को embryo genesis बोला है, तो embryo genesis क्या हुआ, process of development of embryo या formation of embryo from the zygote, यानि एक zygote है which is a single cell, इसमें जब division होना start हुई तो दो cell बने, दो deployed, फिर इसमें जब division हुई, तो 4 cell बने 4 on deployed फिर आपके 8 cell बने, फिर 16 cell बने, फिर 32 cell बने and so on, इस हिसाब से चीजें चलती रही, और embryo आपका बन गया, अच्छे खासे cell का, इसे embryo genesis कहते हैं, तो zygote जो है, ये अच्छे तरीके से cell division करेगा पहले अपना नंबर बढ़ाएगा, खूब सारा, mitosis से, यानि बहुत सारे deployed cell बनाएगा और फिर करेगा cell differentiation, cell differentiation मतलब, अलग-अलग organs बनाना स्टार्ट करेगा, हर cell को individual काम दे देगा, जैसे यहाँ पर, 4 cell बने, 4 cell बने, इसको बोलेगा, भाया, तुम स्टमक बनाओ, स्टमक नाम का और्गन बनाओ, इसको बोल दिया तुम ब्रेन नाम का और्गन बनाओ, इसको बोल दिया तुम किडिनी नाम का और्गन बनाओ, इसको बोल दिया तुम लिवर नाम का और्गन बनाओ, और ये तो एक reference है, पहले जब cell divide करते हैं तो करोडों cells बन जाते हैं उसके बाद उन में से specialized organs, specialized tissue बनना start हो जाते हैं तो क्या होगा? Cell division तो number बढ़ाएगा cells का, increase करेगा number of cells और cell differentiation जो है वो cells को modify करेगा और उन्हें special tissues और organ में convert कर देगा जिससे एक नया organism बन पाए, बहतर तरीके से काम चलब पाए तो animals जो तरीके के हो सकते हैं जो मैंने आपको पहले ही बता दिया इस lecture में OV parus, VV parus, OV parus जो अंडे देते हैं और VV parus जो directly बच्चे को जर्ण देते हैं तो depend करता है कि zygote की development female body के बाहर हो रही है अंदर उस हिसाब से नए OV parus या BB parus कहा जाता है अब अगर एक female ने अंदा दे दिया है तो उस अंडे के अंदर हो रही है न development female की body से तो अंडा बाहर हो रही है अंडे में तो female की body के बाहर की development इसे कहा जाएगा लेकिन humans के अंदर मा की गर्ब के अंदर ही बच्चा रहता है तो it is inside the female जहां पे development हो रही है राइट तो या तो यह eggs को ले कर देते हैं राइट या बच्चे पैदा करते हैं डारेके तो ओवी पैरस में जैसे की reptile है जैसे साब केंडे आपने सुने होंगे चिडिया केंडे देखे होंगे तो यहाँ पर calcium का एक shell होता है white color का usually जो आपने देखा है उसका reference हम ले सकते हो calcium का shell होता है इसे एक safe जगा पर female छोड़ देते है कुछ time तक वो अंडा incubate होता है incubate मताब undisturbed छोड़ दिया है आपने उस अंडे को grow करने दिया है इसके अंदर अच्छे से developmental process चल जाए फिर जैसे बच्चा पूरे तरीके से develop हो जाता है वो hatch कर दिता है अंडे को तोड़ दिता है और बहार निकल जाता है जबकि DV parous organisms जो है that is majority of mammals यहाँ पे zygote जो है यह बच्चे में convert हो जाता है inside the body of female organism तो कुछ time तक वो female के अंदर रहता है अपने अच्छे तरीके से growth करता है और उसके बाद delivery हो जाती है partunition हो जाती है from the female's body और क्योंकि यहाँ पर proper care और protection दी जाती है by the female अपने साथ ही रखा जाता है बच्चे को हमेशा तो इनके survival के chances बढ़ जाते है जबकि अंडे को कोई भी मार सकता है तोड़ सकता है फोड़ सकता है तो उनके survival के chances कम रहते है अगर आप plants की बात करें तो zygote जो है यह ovule के अंदर बनेगा ovule के अंदर एग था एग में आपका गेमिटा के मिल्क गेमिटा के fuse कर गया तो उसी के अंदर zygote बना यहाँ पर क्या होता है दोस्त यहाँ पर पिस्टिल जो है यानि female part जो है यह plant से attach रहता है क्योंकि उसी के अंदर development हो रही है zygote जो बना था वो embryo में convert हो जायगा ovules जो थे वो seed में convert हो जाएगे और ovule जो थी यह fruit में convert हो जाएगी और इसके उपर का जो cover है वो pericarb बना लेगा fruit के उपर का जो cover था वो pericarb कहला था peri मतलब periphery यानि 4 और कारb मतलब fruit तो fruit के 4 और का cover बना लिया ओवरी के कवर ने जो कि protection प्रोवाइड करता है after dispersal seed germinate under favorable condition तो यह जो seed है यह fruit में से निकल करके जब जमीर पे गिरेंगे तो नया plant बना लेंगे जैसे यहाँ पर आपको seed और pericar बता रहा है अब यह मतर का seed है इसका छिलका है यह pericar यहिए इसको बचा रहा है similarly यहाँ पर seed है इस case में और और इसके बाहर का cover है that is pericar और यहाँ पर seed है इस case में इसके बाहर का जो cover है that is pericar, seed और fruit को cover करता है आपका pericar as simple as that so this was about your first chapter of 12th class biological which is reproduction in organisms in coming videos we are going to talk about some more chapters of reproduction unit as well as we will be talking about ecology unit 12th का major part हम लोग को complete करना है जिसके पास हमारी genetics बचेगी and हमारा जो biology in human welfare है वो वाला part आपका बचेगा जिसमें microbes in human welfare आपका human health disease और strategies for enhancement of food production आएगा और 11th का भी majority part complete हो चुका है since cell वाली unit आपके complete है plant physiology आपकी complete है systematic complete है दो units रहती है that is morphology and anatomy structural organization as well as human physiology इसको एक shot में complete करा देंगे मतलब लगातारी पकड़ेंगे 11th और 10 दिन के अंदर 15 दिन के अंदर cover करा देगे so thank you so much guys for watching this video 100 days crash course launch हो चुका है आप चाहें तो इसे join कर सकते हैं connect हो सकते हैं हम telegram के उपर जहां पर आपको हमारे सारे के सारे notes मिल जाएंगे तो please make sure कि हमारे telegram channel को आप लोग join कर ले as well as आप हमारी application को install कर सकते हो नीचे description में link मिल जाएगा आपको यहां पर काफी सारे question banks है which starts from 10 rupees to 100 rupees इनको आप लोग use कर सकते हैं तो increase your grip on your topics और इस course को अगर आप join करना चाहते हैं तो इसका भी link description में दिया हुआ है please make sure कि आप join करें बहुत मजा आएगा ऐसा crash course आपने अभी तक नहीं देखा होगा यह मैं दावे के साथ कह सकते हूँ तो thank you so much यार bye bye take care lots of love जैहिंद I'll truly be catching you up in coming videos एक दिन का gap देंगे अब हम शायर या ना भी दे मैं रात को वीडियो बना दूँगा कल लेकिन थोड़ा सा gap मैं जरूर दूँगा जिससे आप plant physiology के और इस reproduction वाले chapter के backlog को कवर कर ले क्योंकि अब वीडियो धड़ा चुक्रिया यार मिलता हूं आपसे अगले सेशन के अंदर bye bye